सुपरस्टार अमिताभ बच्चन और शत्रुघ्न सिन्हा की फिल्म काला पत्थर की कहानी और सीन याद है आपको? यह फिल्म दरअसल धनबाद में 1975 में हुए चासनाला खदान हादसे पर बनाई गई थी, जिसमें एक साथ 375 कोयला मजदूरों की जल समाधि हो गई थी। इस हादसे के बाद भी हमारी सरकारों ने और कोयला कंपनियों ने कोई सबक नहीं लिया। नतीजा यह कि ठीक 20 साल बाद उन्नीस सौ पंचानवे में ऐसा ही हादसा धनबाद के गजलीटांड़ कोलवरी में हुआ, जिसमें एक साथ चौंसठ कोयला श्रमिक शहीद हो गए थे। आज 26 सितंबर है और इस तारीख ने 28 साल पहले धनबाद कोयलांचल को ऐसा जख्म दिया था जिसकी टीस यहाँ के बासिंदे आज भी महसूस करते हैं। साल उन्नीस सौ पंचानवे की यही वो तारीख थी जब यहाँ की गजलीटांड़ कोयला खदान में भारी बारिश के बीच पानी घुस जाने से एक साथ चौंसठ कोयला श्रमिकों की जल समाधि हो गई थी। गजलीटांड़ के अलावा आसपास की खदानों में भी उस रोज कुल उनासी कामगार काल कवलित हो गए थे। इस भयावह हादसे की 28वीं बरसी पर गजलीटांड़ में निर्मित शहीद स्तंभ पर आज जुटे सैकड़ों लोगों ने फूल चढ़ाए। जिन लोगों ने हादसे में अपनों को खोया था, उनकी आंखें एक बार फिर नम हो उठी। बीते 28 सालों में गजलीटांड़ सहित पूरे धनबाद में बहुत कुछ बदल गया, लेकिन इस हादसे की जांच का नतीजा आज तक सामने नहीं आया। न तो हादसे के कारणों का आधिकारिक तौर पर खुलासा हुआ और न ही किसी की जिम्मेदारी तय हुई। इसकी जांच के लिए तत्कालीन सरकार ने जस्टिस एस मुखर्जी की अध्यक्षता में मुखर्जी कमीशन और कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का गठन किया था। लंबे समय तक जांच चली, ये रिपोर्ट भी सरकार को सौंपी गई, लेकिन इसका निष्कर्ष आज तक सामने नहीं आया। हादसे के कारण और कथित जिम्मेदारों के नाम भी फाइलों में ही दफन होकर रह गए। वह 25 सितंबर की रात थी, मूसलाधार बारिश हो रही थी। कोल इंडिया की अनुषंगी इकाई बीसीसीएल की गजलीटांड़ कोयलरी की 6 नवंबर अंडरग्राउंड माइंस के 10 नंबर सीम में दूसरी पाली की ड्यूटी में बानवे श्रमिक कोयला खनन में जुटे थे। यह ड्यूटी शाम 4 बजे शुरू हुई थी, जो रात 12 बजे खत्म होनी थी। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक रात सवा नौ बजे अचानक बिजली चली गई। बिजली नहीं होने की वजह से खनन रुक गया तो श्रमिकों को धीरे-धीरे बाहर निकाला जाने लगा। कुल 28 श्रमिकों को बाहर निकाला गया। इधर बारिश और तेज हो गई थी। कोलवरी के पास से गुजरने वाली कतरी नदी की धाराएं उफान पर थीं।
अचानक कतरी नदी का तटबंध टूट गया और पानी की तेज धारा खनन के भीतर इस कदर दाखिल हुई कि खदान में रह गए चौसठ कामगारों में से किसी को बाहर आने का मौका नहीं मिला। इन श्रमिकों के घर वाले उनके लौटने का इंतजार कर रहे थे, लेकिन इसके बदले उन तक मनहूस खबर पहुंची। 26 सितंबर की सुबह होते होते पूरे इलाके में खबर फैली, हजारों लोग इकट्ठा हो गए। उधर धनबाद की अन्य कोलियरियां भी उस रोज महफूज नहीं थी। चूड़ीडीह खदान में चार, साउथ गोविंदपुर में तीन, बेरा कोलियरी में तीन, निचितपुर कोलियरी में दो, कैसलपुर कोलियरी में एक कर्मी दफन हो गए थे। पूरे कोयलांचल में हर तरफ कोहराम मचा था। हादसे की खबर पटना, दिल्ली से लेकर पूरे देश में फैली। तत्कालीन कोयला मंत्री जगदीश टाइटलर, बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव, पूर्व सीएम जगन्नाथ मिश्रा, तत्कालीन सीएमडी जीसी मृग सहित तमाम बड़े नेता अफसर मौके पर पहुंचे। अपनों को खोने वालों की चित्कार का इनमें से किसी के पास कोई जवाब नहीं था। धनबाद के वरिष्ठ पत्रकार रामजी यादव बताते हैं कि उस रात गजलीटाड़ कोलियरी के अलावा चीतूडी, कतरास प्रोजेक्ट, सेलमपुर कोयला खानों में तीन हजार मिलियन गैलन पानी भर चुका था। भूमिगत खाने जलाशय में तब्दील हो चुकी थी। खानों से पानी निकालने के लिए उस वक्त भी पर्याप्त साधन बीसीसीएल के पास नहीं थे। कई बार पानी के अंदर ही कोयले की खानों में आग लगने की घटना सामने आई। जल समाधि लेने वाले कर्मियों के आश्रितों को तत्काल नियोजन, कंपनी की वित्तीय सहायता, केंद्र और राज्य सरकार की ओर से सहायता, आपदा राहत कोष से आर्थिक मदद जरूर दी गई, लेकिन न तो शहीद श्रमिकों के शव बाहर निकाले जा सके और न ही इस हादसे की जिम्मेदारी तय हो सकी। घटना के बाद इसकी जांच के लिए जस्टिस एस मुखर्जी की अध्यक्षता में Mukherjee commission court of inquiry का गठन किया गया था। 26 जून उन्नीस को आयोग ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी, लेकिन इस पर सरकार ने आगे कोई कार्रवाई नहीं की। बताया जाता है कि जस्टिस मुखर्जी ने अपनी रिपोर्ट में इस दुर्घटना के लिए खान सुरक्षा महानिदेशालय और बीसीसीएल के बड़े अधिकारियों की जिम्मेदारी तय की थी।
IDTV Indradhanush.